तो आज डे सेवन सेकंड पार्ट, जिसमें हम लोग ज्यादातर इंटीग्रेशन ही करेंगे, डेफिनेट इंडेफिनेट स्टैंडर्ड इंटीग्रल सब कुछ है हम लोग को, तो एक एक करके सम देखो। Integration of log x whole square, अब होल स्क्वायर हो कि जो भी हो, लॉग एक्स का कोई फॉर्मूला नहीं होता इंटीग्रेशन में, तो इसको हम लोग करते हैं बाय पार्ट्स। तो पहले हम लोग वो फॉर्मूला एक बार रिकैप कर लेते हैं। बाय पार्ट्स का फॉर्मूला था integration of u v dx equal to, याद है, पहले u integration v dx minus integration second bracket ddx of u minus फिर से integration v dx second bracket close, बाहर भी dx, मतलब डबल इंटीग्रेशन है इसमें। तो यह है बाय पार्ट्स का फॉर्मूला, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। तो स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 261, integration of log x whole square.
इसमें तो दो ठो फंक्शन नहीं है, तो इसको तुम ऐसे समझ लोगे log x whole square into one और log x whole square को u और वन को v पकड़ के इसको बाई पार्ट्स के फॉर्मूला से इंटीग्रेट करो। तो रूल देखे, पहले कौन आता है, u, integration of one dx, one नहीं लिखते हम लोग, सिर्फ dx minus integration second bracket ddx of log x whole square ddx of u, फिर इंटीग्रेशन v dx मतलब 1 dx, 1 नहीं लिखते हैं, सिर्फ dx, second bracket closed dx। तो step by step next line, बाहर तो यही रहेगा log x whole square, integration of dx होता है x minus integration second bracket. अब ये पार्ट पे ध्यान दो, बहुत दिन बाद तुम लोग डेरिवेटिव कर रहे हो, वैसे रिवीजन में अभी किए, किसी का होल स्क्वायर का इंटीग्रेशन नहीं, डेरिवेटिव कर रहे हो ddx, तो पहले आएगा टू log x power के फॉर्मूला से, याद रखो ये पावर के लिए किए, तो अंदर वाला log x जो है उसका भी होता है वन बाई एक्स। वापस लास्ट में इंटीग्रेशन dx मतलब ये वाला जो x हो, सेकेंड ब्रैकेट क्लोज्ड, बाहर वाला dx वो अभी भी है। फिर आगे नेक्स्ट स्टेप, x को सामने ले जाओ, log x whole square माइनस टू बाहर निकाल दो, integration of log x dx, क्योंकि x x cancel हो जाएगा, तो ये x और वन बाई एक्स कैंसिल, पर टू log x था तो टू को बाहर भेजे, वापस से इंटीग्रेशन ऑफ log x। अब ये log x का भी तो फॉर्मूला नहीं होता है, तो इसको भी बाई पार्ट्स करना पड़ेगा, इंटू वन ऐसे समझ के, जिसपे log x को u और वन को v ऐसे पकड़ोगे, तो डबल बाई पार्ट्स हो रहा है, एक हुआ था ऑलरेडी, अब दूसरा पार्ट के लिए भी। हम्म,
Log x whole square दो बार दिया, log x two one by
to log x हुआ पावर टू के लिए और log x का ddx one by x। अब वापस बाई पार्ट्स फिर से और एक बार, तो इसमें u है log x, हम थर्ड ब्रैकेट बना लिए सुविधा के लिए। अच्छा, टू को एकदम सामने रखो नहीं तो भूल जाओगे। वापस integration dx minus integration second bracket ddx of log x, फिर इंटीग्रेशन v dx मतलब 1 dx, 1 नहीं लिखते, सेकंड ब्रैकेट क्लोज्ड dx, फिर third bracket closed. Next step, सामने वाला तो हो गया, वो वैसे ही रहेगा, एकदम शुरू में जो है minus two third bracket log x और इंटीग्रेशन ऑफ dx मतलब x। इसको भूल से भी log x square मत कर देना, log x अलग होता है, x अलग होता है। ddx of log x अंदर में वन बाई x और इंटीग्रेशन ऑफ dx भी x। तो ये था पूरा सेकेंड ब्रैकेट में।
बाहर dx, फिर third bracket closed. Next line x log x whole square minus two, इसको ऐसे लिखोगे x log x, मतलब लास्ट जो x है उसको सामने लाओ, और यहां भी तुम देख ही सकते हो x और x cancel, तो वापस इंटीग्रेशन dx जो होता है x। अब इंटीग्रेशन पूरा कंप्लीट, तो डालो कांस्टेंट c या k, ऑप्शन में देख लेना, ज्यादातर c होता है। तो याद रखना ये जो आंसर हुआ, अब हम तुमको थोड़ा डायरेक्ट बता देते हैं, ये हमेशा इंटीग्रेशन ऑफ log x का आंसर होता है, ये वाला x log x minus one, या तुम x कॉमन भी ले सकते हो, x ब्रैकेट में log x minus one, तो x log x minus x बोलो या x ब्रैकेट में log x minus one बोलो, वो इंटीग्रेशन ऑफ log x का आंसर होता है। थोड़ा याद अगर रख पाओगे तुमको इतना स्टेप्स करना नहीं है, पर यहां log x का होल स्क्वायर था, तो इसका आंसर फाइनली क्या हो रहा है देखते हैं। सिर्फ ब्रैकेट को खोलना है बस, सामने में x log x whole square minus two x log x plus two x, sign change होगा, minus minus plus, plus c. ये रहा तुम्हारा फाइनल आंसर। उसके बाद ऑप्शन थोड़ा चेक करोगे, ऑप्शन ए ही शायद मैच हो रहा है, एक बार देखना।
X तो कॉमन ले।
हाँ, एक्स कॉमन ले सकते हो, पर ऑप्शन में देखो अगर उसमें नहीं है तो हम्म, नेक्स्ट, इंटीग्रेशन हम बोले थे कि होता है एंटी डिराइवेटिव प्रोसेस। जब डिराइवेटिव से वापस ओरिजिनल फंक्शन में जाओगे तुमको इंटीग्रेशन करना होगा। इसमें एफ डैश एक्स मतलब डिराइवेटिव दिया हुआ है और एक फंक्शन का वैल्यू माइनस थ्री, तुमको पूछा गया ओरिजिनल एफ एक्स मतलब ओरिजिनल फंक्शन। तो डिराइवेटिव दिया हुआ है, ओरिजिनल फंक्शन पूछ रहा है, तो तुमको डिराइवेटिव का ऑपोजिट मतलब इंटीग्रेशन करना हो। तो integration is anti derivative, opposite of derivative, याद रखो। सम नंबर 262। तो पहले हम वो एफ डैश एक्स मतलब डिराइवेटिव जो था उसको लिख लेते हैं। Ten x square plus four x, तो यहां से अगर एफ एक्स निकालना चाहो that will be integration of f dash x dx. तो ये डिराइवेटिव जो है इसको इंटीग्रेट अब हम लोग करेंगे ten x square plus four x को। तो करते इंटीग्रेशन, टेन तो समझते हो कांस्टेंट होता है, वो सामने ही रहेगा। एक्स स्क्वायर के लिए क्या करते हो, पहला सम, इसलिए हम थोड़ा फॉर्मूला डिटेल्स में दिखा रहे हैं, नेक्स्ट सम से डायरेक्ट करेंगे। पावर में two plus one by two plus one, ये होता है इंटीग्रेशन। एक्स पावर एन का फॉर्मूला होता है x power n plus one by n plus one plus similarly four x, मतलब एक्चुअली एक्स के पावर में क्या है वन, तो इसमें होगा power one plus one by one plus one ये फॉर्मूला के ऊपर पहला सम है रिवीजन में, तो हम थोड़ा डिटेल्स में दिखा रहे हैं। और इंटीग्रेशन कर लिए तो डालो कांस्टेंट, तो ten by three x cube, आगे से डायरेक्ट यही लिखोगे। Four by two x square, obviously four से टू डिवाइड होगा, प्लस सी, तो ultimately ten by three x cube
Plus two x
plus two x square plus c. पर यह आंसर नहीं है। ये जो कांस्टेंट है इसका वैल्यू निकालना होगा, और इसीलिए क्वेश्चन में और एक चीज तुमको दिए हैं, f minus three equal to seventeen. याद रखना ये माइनस थ्री ही है तुम्हारा x का वैल्यू, फंक्शन जो है। तो जहां जहां पे x तुमको मिला, हम तुमको हाईलाइट करके भी शो कर रहे हैं, ये दो जगह पे तुम x के जगह पे माइनस थ्री डालोगे तो c निकल जाएगा। तो ten by three into minus three का whole cube plus two minus three whole square plus c equal to seventeen. देखो माइनस थ्री का whole cube minus twenty seven होता है, हम थोड़ा लिख रहे ऊपर, ठीक है, और ये नीचे का थ्री से डिवाइड कर दो तो क्या बचा, माइनस नाइन, तो होगा माइनस नाइनटी पहला वाला, और दूसरा वाला तो माइनस थ्री का square plus nine into two eighteen, तो सी आ रहा है सेवेंटी टू, है ना।
c का वैल्यू 72। अब तुम ओरिजिनल फंक्शन के लिए ये जो c तुम्हारा, हाँ ओ अच्छा 17 था, हम भूल गए, एक तो सब में ऐसे जीरो भी होता है। तो 17 प्लस 90, 107 माइनस 18, वही तो 89 ना 91, कैसे 107। तो वो हम दिखा रहे थे, ब्लू हाईलाइट किए, वो जो सी था उसके जगह पे अब तुम ये 89 पुट कर दो तो आंसर हो जाए। Therefore fx equal to 10 by 3 x cube plus 2x plus 89, 2x square, sorry. कोई आंसर में है? पहला वाला ही ना, प्लस माइनस डिफरेंट डिफरेंट है, चेक करना। फिर आगे बढ़ते देखो, आज हम थोड़ा टाइम रखे क्योंकि पता है इंटीग्रेशन में उतना जल्दी नहीं हो पाएगा डिफरेंशिएशन जैसा। X into e power x, ये भी बाई पार्ट से ही बनता है। अब मेन बात यह है कि इसमें किसको u पकड़ोगे किसको v। देखो प्योर मैथ्स वाला एक रूल अप्लाई करता है जिसको बोलते हैं आईलेट, पर उसमें से ज्यादातर हम लोग का है नहीं, हम लोग का सिर्फ है लॉग, एल्जेब्रिक और एक्सपोनेंट, ये तीन है हम लोग का। हम लोग का तो ना होता है ट्रिगोनोमेट्री, ना होता है इनवर्स फंक्शन, तो उसमें से बहुत सारा चीज हम लोग का नहीं होता, सिर्फ ये तीन होता है, लॉग, एल्जेब्रा और एक्सपोनेंट। इसमें x है लॉग नहीं एक्स एल्जेब्रिक, तो ये है तुम्हारा प्रेफरेंशियल ऑर्डर, मतलब u को पकड़ने के लिए ये ऑर्डर फॉलो करोगे।
अगर लॉग है तो लॉग हमेशा u होगा, जैसे पिछले सम में देखे 261, इसमें लॉग नहीं है, एक है x जो है अलजेब्रा और e power x है एक्सपोनेंट पावर, तो ये x है तुम्हारा एल्जेब्रिक u और ये है तुम्हारा v। हमेशा इस ऑर्डर पे होगा। लॉग अगर है बिना कुछ सोचे उसको ही u पकड़ो, लॉग और एक्सपोनेंट होगा तब भी लॉग ही होगा, पहले लॉग ही आता, पर जब एक्सपोनेंट और अलजेब्रा होगा, अलजेब्रा होगा u और ये एक्सपोनेंट होगा v। उल्टा ऑर्डर लोगे कभी भी नहीं कर पाओगे इंटीग्रेशन। तो इसमें x है u, e power x है v, और इसमें क्या है, डेफिनेट भी है, वो तो बाद में कैलकुलेट होगा, पहले तो नॉर्मल जैसा। तो integration of sum number 263, 0 to 1 x e power x, 1, हम जूम करके देख लिए 1। तो इसमें x है u और बाई पार्ट्स के फॉर्मूला में पहले u आता है, फिर integration of v dx minus integration second bracket ddx of u मतलब x, इसमें u है x, वापस इंटीग्रेशन v dx, इसमें है e power x v, second bracket close, बाहर भी dx। यह है बाई पार्ट्स का रूल, जिसमें हम लोग x को u और e power x को v पकड़ के किए। आगे e power x सबसे अच्छा वेरिएबल होता है, उसका इंटीग्रेशन भी e power x, derivative भी e power x, तो ये कभी भी चेंज नहीं होता है। E power x minus integration ddx of x 1, e power x का इंटीग्रेशन फिर से e power x, पर अभी भी बाहर वाला dx है, मतलब इंटीग्रेशन अभी भी बाकी।
और ये भी तो e power x है, तो इसका आंसर फाइनली होगा x into e power x minus e power x। ये डेफिनेट है तो इसको थर्ड ब्रैकेट में देके अपर वैल्यू लोअर वैल्यू, इसमें सी नहीं डालोगे। डेफिनेट इंटीग्रल में कांस्टेंट नहीं आता है। अब कैलकुलेशन, पहले हम लोग क्या करते हैं, अपर वैल्यू को पुट करते, one into e power one minus e power one, इसको एक ब्रैकेट में रखना, ये तुम फर्स्ट ब्रैकेट भी दे सकते हो, माइनस अब होगा ई के जगह पे जीरो, जहाँ सॉरी एक्स के जगह पे जीरो, हम भूल बोल दिए, जहाँ जहाँ एक्स है उसके जगह पे zero, one into e power one तो ई होगा, ये भी ई होगा। देखो ये पार्ट जीरो होगा क्योंकि जीरो से गुण है, पर ये लास्ट पार्ट जीरो नहीं वन होता है, पर उसके पहले माइनस था तो ऐसे दोगे माइनस वन। साइन बहुत केयरफुली, तो ऑब्वियसली ई तो कैंसिल हो जाएगा, पर minus minus plus one answer. तो अल्टीमेटली तुम एक चीज अभी भी हम बोल देते हैं, x into e power x, इसको इंटीग्रेट करने से ये आता है, नॉर्मल आंसर हम बोल रहे हैं। इसके बाद तो डेफिनेट इंटीग्रल का काम किए थे, upper value minus lower value. तो कुछ इंटीग्रेशन ना कोशिश करना कि याद रखो ताकि टाइम सेव हो, और मेरा कोई मकसद नहीं है बोलने, टाइम सेव के लिए बोल।
264 जितना हो सके हम डिफरेंट टाइप्स लेने का कोशिश किया हमेशा, क्योंकि कितने करवाएँगे, हजार तो सम करने से भी खत्म नहीं होता। इंटीग्रेट सिंबल नहीं दिए तो क्या हुआ, लैंग्वेज दिए, एक ही तो बात है। विथ रेस्पेक्ट टू एक्स वही होता है, लोग समझते नहीं ये विथ रेस्पेक्ट टू एक्स क्या होता है, यही होता है डीएक्स। हम लोग जो डीएक्स लिखते हैं यही है वो। किसको करना है, इसको one upon x log x का होल स्क्वायर, इसको करना है। तो one upon x log x का होल स्क्वायर, इसको इंटीग्रेट करोगे with respect to x. 264 integration one upon third bracket जैसा, थर्ड ब्रैकेट जैसा क्या, थर्ड ब्रैकेट ही तो है, एक्स ब्रैकेट में log x whole square, third bracket closed, dx, dx मतलब विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। इसमें डायरेक्ट ऑब्वियसली नहीं कर पाओगे, सब्स्टिट्यूशन मेथड मतलब कुछ एज्यूम करना पड़े। ऑलरेडी हम हाईलाइट कर दिए, ये नीचे वाला log x जो है उसको कुछ पकड़ोगे, होल स्क्वायर नहीं, ओनली log x को। इंटीग्रेशन में हम बोले थे नॉर्मल क्लास में कि जब भी कुछ एज्यूम करोगे तुरंत करना पड़ता है उसका डिराइवेटिव। तो log x को डिराइवेटिव करने से क्या होता है, वन बाई एक्स। पर इधर लिखने का कायदा थोड़ा सा अलग है, लेफ्ट में x है, राइट में z है, तो इसमें हम लोग लिखते हैं dx मतलब विथ रेस्पेक्ट टू x, और राइट हैंड साइड में z के लिए एक्चुअली होता है वन, पर विथ रेस्पेक्ट टू z है इसीलिए लिखोगे dz, पर ये वन लिखने का कोई दरकार नहीं है, सिर्फ dz। तो ये देखो, हम तुमको फिर से दूसरा कलर से हाईलाइट करके दिखा रहे हैं, ये जो वन बाई एक्स और dx है, ये dx और ये, ये वन बाई एक्स, ये दोनों के जगह पे अब हो जाएगा dz, और येलो से हाईलाइट किया हुआ log x जो है उसको हम लोग क्या पकड़े, z। तो अब वेरिएबल चेंज करके इसका चेहरा कैसे आएगा, ये one by x d x के जगह पे dz और नीचे z square, क्योंकि z वही है जो log x था और ये dz वही है जो one by x dx था। तो सबको हम हटा के पूरा z में कन्वर्ट कर लिए। अब आगे इंटीग्रेशन, इसको तो नीचे रखने से नहीं चलता है, z power minus two और फिर पावर वाला फॉर्मूला क्या होता है, फिर से हम लिख के ही कर रहे हैं, आगे डायरेक्ट करना, minus two plus one by minus two plus one. ये डेफिनेट वाला तो नहीं है इसलिए आएगा कांस्टेंट। तो एक्चुअली ये आ रहा है z to the power minus one by minus one, आगे से यही डायरेक्ट कर लेना, करेक्ट। पर ये माइनस वन ऐसे कोई नहीं रखते, इसको नीचे भेजते हैं। सामने में एक माइनस दोगे, वो कौन सा माइनस है, ये नीचे वाला, फिर one by z power minus one के लिए प्लस सी। पर याद रखो ये z हमने पकड़े थे किसको, log x को, तो final answer minus one by log x, obviously constant तो है ही। ऑप्शन इसमें के, अचानक वो लोग के अप्लाई कर दिए, नहीं भैया कोई बात नहीं, सी बोलो के बोलो बात एक ही है, कांस्टेंट है, ऑप्शन ए। तो एक बार हर टाइप जितना हो सके हम रिवीजन करवा रहे हैं, जैसे नेक्स्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट, और ये 266 आगे देखना, ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का है, वो बताएँगे डिटेल्स में, पर पहले 265 ये डेफिनेट है, पर इसमें एक बात हो, बाहर ई पावर एक्स अंदर में दो चीज होने से हमेशा याद रखना कि अंदर में एक पार्ट ओरिजिनल फंक्शन होता है और दूसरा पार्ट होता है उसका डिराइवेटिव, और तब आंसर डायरेक्ट आ जाता है। बता रहे तुमको फिर से इन डिटेल्स, क्लास में तो किए थे ऑब्वियसली, एक नहीं चार पांच ठो सम था इसके ऊपर, रिवीजन में उतना नहीं ले पाए ऑब्वियसली, कितना करे। ये वाला है आगे और एक भी है शायद। तो सम है ये integration of one to two bracket में one by x minus one by x square bracket closed e power x, हाँ dx भी है थोड़ा साइड में होना ही चाहिए विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, नहीं तो कैसे बोलोगे। तो पहले हम तुमको दोबारा ले चलते हैं वो फॉर्मूला में, integration of e power x, अंदर एक ओरिजिनल फंक्शन है एफ एक्स प्लस दूसरा है उसका डिराइवेटिव एफ डैश एक्स। ऐसा चेहरा अगर है बाहर dx, तो इसको ज्यादा इंटीग्रेशन करने का दरकार नहीं है, तुमको सिर्फ यह समझना है कि एक ओरिजिनल फंक्शन और दूसरा उसका डिराइवेटिव, तो डायरेक्ट आंसर होता है e power x f x. Definite अगर नहीं है, इंडेफिनिट है तो प्लस सी, और डेफिनिट में सी नहीं होगा तो अंदर में ऐसे होने से आंसर ये होता है, डायरेक्ट आंसर। पर ये ई पावर एक्स सबसे जरूरी, बाहर यही रहेगा, चाहे सामने लिखो कि पीछे लिखो। तो अब हम लोग जांच करेंगे कि ये वन बाई एक्स अगर एफ एक्स है तो ये दूसरा वाला क्या इसका डिराइवेटिव है। जिन लोग को पता है वो लोग को पता है, ठीक है, पर जिन लोग को नहीं पता उन लोग के लिए हम एक बार फिर से कर रहे हैं।
डिटेल्स में ही कर रहे हैं। अगर एफ एक्स है वन बाई एक्स, तुम लोग डेरिवेटिव हाल ही में किए हो, थोड़ा याद भी रहना चाहिए। एग्जैक्टली वही हम बोल रहे थे। तो पहले हम इसको माइनस वन करके ले आए और इसका डिराइवेटिव अगर करें तो क्या होता है, minus one into x power में minus one minus one minus two, तो यही होता है minus one by x square. इसलिए मिडिल में प्लस के जगह पे माइनस था, पर फॉर्मूला में देखो प्लस है, क्योंकि ये माइनस हो जाता है इसलिए माइनस है। तो पहला पार्ट ओरिजिनल फंक्शन है, दूसरा पार्ट उसका ही डिराइवेटिव है। तो डायरेक्ट ये रूल से तुम आंसर लिखो, उसके बाद वैल्यू तो पुट करेंगे, पर तुम डायरेक्ट आंसर लिखो। इंटीग्रेशन, अच्छा इंटीग्रेशन क्यों लिखे, हम आंसर तो लिख रहे हैं। थर्ड ब्रैकेट क्या है, e power x f x, f x क्या है, ये वन बाई एक्स, ऊपर जो पकड़े देख लो, तो इसका आंसर है e power x into one by x, जिसको तुम e power x by x भी लिख सकते हो। और इसमें वैल्यू क्या था, नीचे वन ऊपर टू, जिसको बोलते वक्त ऐसे बोलते integration from one to two. अब पुट करो upper value minus lower value, e square by two minus e, और वो लोग ऑब्वियसली ई शायद कॉमन लिए होंगे आंसर में, बाहर ई अंदर e by two minus one, ये भी पहला ऑप्शन, ज्यादातर ऑप्शन यही हो रहा है इसमें।
अब ये देखो हम डिराइवेटिव तुमको शो किए, तुम अगर समझ जाते हो सीधा आंसर में आ जाना और वैल्यू पुट कर देना कि ई एक्स के साथ अगर दो पार्ट है जिसमें एक पार्ट ओरिजिनल फंक्शन दूसरा उसका डिराइवेटिव, तो सीधा आंसर होता है फंक्शन और ई पावर एक्स। तो ये था 265। अब 266 देखो, ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का है जो सी डब्ल्यू में नहीं था, हम बोल रहे। इसमें एक डेफिनेट प्रॉपर्टी का इस्तेमाल हम लोग करेंगे। पहले हम उसको लिखते हैं, देखो सम नहीं, पहले हम वो प्रॉपर्टी को लिखते हैं। देखो इंटीग्रेशन सपोज नीचे है ए, ऊपर है b, f x d x equal to integration a to b f, अब थोड़ा चेंज हो जाएगा, अब x के जगह पे होगा a plus b minus x। Definite integral का कुछ प्रॉपर्टीज होता है, उनमें से ये एक तो है। दोनों क्या है? इक्वल, बात को समझना। पर ऐसे करने से कुछ सम में सुविधा होता है, जैसे ये नेक्स्ट सम है 266, तो ये एक प्रॉपर्टी ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल है जो थोड़ा अलग टाइप का है, ये भी हम बोल रहे पर है, ऐसे नहीं कि ये एकदम अनोखा है, ये होता है। तो अब 266 वाला सम में क्या कर रहे देखो, इंटीग्रेशन ऑफ 2 से a ऊपर रूट एक्स नीचे root x plus root ten minus x dx.
इसको पकड़ लो equal to I, I for integration और कुछ नहीं। लेट, अब ये प्रॉपर्टी के अनुसार याद रखना, ये नीचे वाला है ए, तो उसके अनुसार अगर हम x के जगह पे क्या करेंगे, a plus b minus x, a plus b मतलब टू प्लस एट टेन। तो इसमें जहां जहां पे x है देख रहे हो, हम तुमको हाईलाइट करके भी दिखा रहे हैं, ये x तीनों जगह पे हम a plus b minus x मतलब टेन माइनस x वो पुट करेंगे, और वो दोनों इक्वल होता है तो वो भी i होगा। Therefore integration of 2 to 8 root 10 minus x, नीचे x के जगह पे 10 minus x plus 10 minus bracket में 10 माइनस x। एक्चुअली जहां जहां x था उसके जगह पे क्या पुट किए, 10 माइनस x, ये भी इक्वल टू आई होगा क्योंकि दोनों इक्वल होता है। हाँ dx भी तो होगा, वो तो नॉर्मल। ऊपर जो है उसको इक्वेशन 1, नीचे जो है उसको इक्वेशन 2 अगर मार्क करो, थोड़ा धैर्य से एक बार देख लो, आगे तुम लोग को हम एक अल्ट्रा शॉर्टकट बोल देंगे, सिर्फ शॉर्टकट नहीं, मेंटली कैलकुलेशन आंसर हो जाएगा, कुछ करने का दरकार ही नहीं हो, पर उसका लॉजिक क्यों होगा वो तो देखो एक बार, क्योंकि ये सीडब्ल्यू में हुआ नहीं, इसीलिए हम डिटेल्स में बोल रहे हैं, इसलिए हम इंटीग्रेशन में टाइम रखे। ये 1 और 2 दोनों इक्वेशन को हम ऐड करेंगे, तो क्या होगा, integration of two to eight, पहले ओरिजिनल वाला। अच्छा, सेकेंड पार्ट में एक बात समझ लो, यहां पे टेन और माइनस टेन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, बाहर माइनस अंदर minus, minus minus plus x हो जाएगा, वो समझ लो, हम डायरेक्ट डाल रहे हैं अब। तो पहले ऊपर से हम इक्वेशन नंबर वन को कॉपी कर रहे हैं, जिसमें नीचे था root x plus root ten minus x plus, अब सेकंड, वैसे यहां भी dx वहां भी dx, वो तो है ही, अगर ना भी लिखो चलेगा, पर है। तो क्योंकि ऐड किए इधर पे क्या होगा, i plus आई, ठीक है, क्योंकि हम दोनों को ऐड किए, सब्ट्रैक्ट नहीं। डिनोमिनेटर दोनों का देखो सेम है, और तुम ये भी चेक करो डिनोमिनेटर सेम है, न्यूमरेटर भी सेम हो गया, तो ऊपर नीचे दोनों थ्रू आउट कैंसिल हो जाएगा, है कि नहीं? तो कुछ बचा नहीं, मतलब क्या बचा, वन, मतलब integration of two to eight dx equal to two I.
इंटीग्रेशन ऑफ dx क्या होता है? X। और तुम जानते हो upper value minus lower value, तो I होगा थ्री। I मतलब क्या है? ओरिजिनल इक्वेशन, सॉरी इंटीग्रेशन जो था वही तो I है, तो तुम्हारा आंसर है थ्री। अब अल्ट्रा शॉर्टकट, सम को देखोगे ऐसे ही रूट का चेहरा होगा, तो इतना परिश्रम क्यों, सीधा आ जाओ। अब हम तुमको अल्ट्रा शॉर्टकट सीधा बता देते। ए सॉरी ए तो नीचे है, आंसर होगा b minus a by two. B और ए क्या क्या है तो समझते हो, तो इसमें आंसर क्या होता है? H minus two by two. कुछ और आ रहा है? नहीं, वही आ रहा है। एक बार सीखना चाहिए था, न तो बोलोगे आप बोल दिए तो हम मान जाएँगे, नहीं, चेक कर लो, ऐसे एक्चुअली होता है, ऐसे टाइप ये रूट वाला चेहरा,
हर समय पावर
ये टू एट के जगह कुछ और भी लो, जैसे नीचे टू ऊपर थ्री, तो इधर दस के जगह पे होगा जरूर फाइव, तब आंसर क्या होगा? Three minus two by one, A by two मतलब हाफ।
नीचे टू क्यों डिवाइडेड बाय टू क्यों करो?
ये टू आई जो होता है ऐड करने से,
बारह लाइन
हर सम ऐसे इम्पॉसिबल है, पर जहां जहां मुमकिन होगा हम जरूर बताएंगे। और ये रिसेंटली दिया नहीं, इसीलिए हम तुम लोग को बोल रहे हैं, तुम लोग के टाइम ये आ सकता है, पर तुम लोग यही करोगे b minus a by two, यही तुम्हारा मार्क्स दिलाए, टाइम भी सेव करेगा।
इसको थोड़ा डीप से लिखते हैं, ठीक है। और भी सम है तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, फिर से पिछले सम जैसा, पिछले मतलब उसके पहले ई पावर एक्स, एक है x log x plus one और ये x power minus one, confuse मत हो। Two six seven sum number, e power x अंदर में x log x plus one minus one. वैसे dx टाइप मिस हो गया पर है, ऐसे कभी नहीं होता कि dx नहीं होगा। पहले ये माइनस वन को जैसे तुम लोग इंडिसेस सीखे ऑब्वियसली आज भी इस्तेमाल किए, बाई एक्स कर लोगे और फिर डिवाइड जो हम किए उसको अलग-अलग करो। तो पहला पार्ट से ऊपर नीचे एक ठो एक्स कैंसल रहेगा लॉग एक्स, और दूसरा पार्ट में होगा वन बाई एक्स। तो फिर से तुमको याद दिलाते हैं, ये अगर एफ एक्स है यही इसका डिराइवेटिव है, Log x अगर तुम्हारा फंक्शन है उसका ddx ही होता है वन बाई एक्स, तो सीधा आंसर क्या होगा? ई एक्स एफ एक्स, मतलब ई एक्स लॉग एक्स। ये वैल्यू वाला नहीं है तो plus c, E x log x plus c option B देख रहे हैं हम।
हाँ सर, बी है। सर, बी है।
हम्म। अब नॉर्मल एक डेफिनेट इंटीग्रल का सम, नेक्स्ट नॉर्मल सम, कोई झमेला नहीं, सिर्फ वैल्यू पुटिंग है मेन। इंटीग्रेशन नीचे माइनस वन ऊपर प्लस वन, अंदर two x square minus x cube, फिर से टू कांस्टेंट, अब थोड़ा direct, x cube by three minus x to the power four by four. Value वाला है तो इसको टोटल थर्ड ब्रैकेट में रखो, फिर अपर वैल्यू लोअर वैल्यू डाल दो। पहले upper value two by three, one cube minus one to the power four by four, ये अपर वैल्यू डाले पहले हम, minus lower value, minus one cube minus one to the power four by four. तो फर्स्ट पार्ट में अंदर two by three minus one by four, सेकेंड पार्ट में क्या हो रहा है, माइनस टू बाई थ्री, पर ये माइनस के बाद वन बाई फोर ही होगा क्योंकि पावर चार भी अंदर में प्लस हो जाता है। तो इसमें देखो टू बाई थ्री अल्टीमेटली दोनों में प्लस है, पर वन बाई फोर एक जगह में माइनस है, दूसरे जगह पे प्लस है। तो एलसीएम के चक्कर में मत पड़ो, सीधा ही कैंसिल हो जा रहा है। टू बाई थ्री और टू बाई थ्री ऐड करोगे फोर बाई थ्री, तो ये भी है। फिर अब कुछ नॉर्मल टाइप का सम ही है लगातार। देखो ऑलवेज टफ नहीं देता है, कभी कभार तो देगा, एक दो तो देगा, पर हर सम नहीं। स्पेशली हम ध्यान दिए कि जो इजी वाला आता है वो तुम लोग कर सको। होल पावर सिक्स, जब भी कभी होल पावर देखो अंदर में जो है उसको कुछ एज्यूम करो। और इंटीग्रेशन में तो वही, हमेशा जब कुछ एज्यूम करोगे तुरंत उसका derivative. Four x plus three का क्या होता है, four into one plus zero, तो उतना मत लिखो, four d x equal to d z, और फोर को उधर भेज दो क्योंकि फोर नहीं है, सिर्फ d x one by four d z.
तो अब समझ लो ये फोर एक्स प्लस थ्री जो था उसको तुमने z पकड़े और dx का वैल्यू जो था वो तुम निकाल लिए one by four d z. तो दोनों जगह से दोनों को सब्स्टिट्यूट कर दे तो integration of z power six into one by four d z. इसमें वन बाई फोर कांस्टेंट जैसा बाहर भेज देना और z power six के लिए होता है z power seven by seven plus constant, integration जो कर दिए, हाँ one by twenty eight, z के जगह पे फिर से डाल दो four x plus three whole power seven plus c, ये भी पहला ऑप्शन। <clears throat> ये वाला देखना log a power x, एकदम नॉर्मल नहीं है, log है और ये a power x भी है। देखो पहला काम log का पावर को सामने भेजो, दूसरा काम ये बात समझना a अगर कांस्टेंट है ये log a भी कांस्टेंट है।
तो ये लॉग ए क्या होगा, बाहर निकल जाएगा।
Log a भी constant.
A अगर कांस्टेंट है, लॉग ए भी कांस्टेंट है। तो तुमको करना है सिर्फ इंटीग्रेशन ऑफ x dx, और अब तो तुम जानते हो उसका answer x square by two. Integration complete हो गया तो प्लस सी। ये भी पहला ऑप्शन है, ये बेसिकली एक लाइन का सम था। तो इंटीग्रेशन में ऑप्शन ए का जय जयकार। नेक्स्ट भी पावर वाला है, पर सामने में एक तो एक्स्ट्रा एक्स है, वो इसलिए कि अंदर में एक्स स्क्वायर प्लस फोर, इसलिए बाहर एक तो एक्स। तो इसमें भी अंदर में जो है उसको ही कुछ पकड़ोगे और इसका डिराइवेटिव करो तो होता है two x d x equal to d z, और टू को उधर भेज दो क्योंकि टू है नहीं, तो x प्लस फोर को तो z पकड़ लेंगे और ये सामने वाला x और एकदम लास्ट वाला dx दोनों मिला के होगा one by two d z. तो z into one by two d z. तो हाफ कांस्टेंट यहां भी बाहर z के लिए z स्क्वायर बाई टू, Ultimately one by four, z के जगह पे x square plus four whole square plus c. ओ होल पावर फाइव था, सॉरी हम भू-, हम भूल ही गए उसको लिख रहे हैं। तब तो खेल पूरा चेंज, वो और एक सम है समझ लो, पर इसका अब आंसर कुछ और, z power six by six. तो final answer two six one by twelve, x square plus four whole to the power six. For a change option B.
ভুল অপশনটাও দিয়ে রেখেছিল।
इंसान का दिमाग ये वाला उतना डायरेक्ट नहीं हो पाएगा लग रहा है हमको। देखो करे integration of one to two, ऊपर वन माइनस एक्स, नीचे वन प्लस एक्स डीएक्स। इसमें लॉग पकड़ोगे नहीं हो पाएगा, लॉग है कहाँ की पकड़ लोगे। इसमें थोड़ा कायदा करना है, वही हम सोच रहे हैं कौन सा फायदामंद होगा।
एक काम करते हैं, नॉर्मल ट्रेडिशन जैसा अगर करे, ऊपर नीचे जब भी होगा हमेशा नीचे में जो है उसको कुछ पकड़ना, तब तुम्हारा थोड़ा सा फायदा हमेशा होगा। ऊपर वाला को पकड़ोगे थोड़ा डिफिकल्टी बढ़ जाएगा। वैसे ये उतना इजी नहीं है, एक दो लाइन का सम नहीं है। तो नीचे में जो है उसको ही हमने पकड़े z, तो सीधा वन डी एक्स मतलब d x equal to d z. पर अगर नीचे वाला को पकड़े ठीक है, पर ऊपर में भी तो है कुछ, अब ये भी तो लाना पड़ेगा z में। तो इसीलिए हम क्या कर रहे हैं, देखो यहां से पहले सिर्फ x को निकाल लेते हैं, जो होगा z minus one, ठीक है। अब ऊपर में जैसे देख रहे हो वन माइनस एक्स, अगर ये x के जगह पे ये वाला वैल्यू हम डाल दे,
इक्वल टू डी जेड होगा।
ओ dz होगा, हम भूल से dx लिख दिए, तो वन माइनस एक्स का जो वैल्यू इधर निकला हुआ था वो हम डाल दिए इधर पे x के जगह पे, तो ये हो जाएगा अल्टीमेटली वन माइनस z plus one मतलब टू माइनस जेड। और एक बात, अगर हम वैल्यू को x से z में लाते हैं तो ये लिमिट जो है वन से टू, इसको भी चेंज करना होगा। सिर्फ वैल्यू चेंज करने से नहीं, मतलब वेरिएबल, ये लिमिट का मान यानी वैल्यू भी चेंज करना होगा। X को z में लाओगे, वैल्यू चेंज नहीं करोगे, ये गलत बात। तो वैल्यू चेंज कैसे करें, तुम वापस चलोगे जहां पे हम लोग z को पकड़े थे वहां पे, यहां पे x का दो तो वैल्यू एक एक करके बिठाओगे और z को निकालो। तो अगर x equal to one है, जो लोअर वैल्यू था उसका है ना, तो z होगा वन प्लस एक्स मतलब वन प्लस वन टू, और x अगर टू है तो z होगा वन प्लस एक्स मतलब वन प्लस टू थ्री। तो x का वैल्यू वन तब z का वैल्यू टू, x का वैल्यू टू तब z का वैल्यू थ्री। तो अब जो हम z में पूरा कन्वर्ट करने जा रहे हैं सभी को करना पड़ता है। नीचे में अब हो जाएगा टू ऊपर थ्री, समझे? ये वन माइनस एक्स का फाइनल वैल्यू क्या है? ये है टू माइनस जेड, है ना? तो ऊपर में तुम लिखोगे two minus z by z, और dx तो इक्वल टू dz है, तो यहां पे dz।
Two three কেন বললেন? इंटीग्रेशन তো z এর ভ্যালু
x अगर वन है तो z है टू, कहां पे पुट किए? ओरिजिनल में ये, और z three होगा जब x इक्वल टू टू, क्योंकि x का वैल्यू क्या था वन से टू। अब z में कन्वर्ट किए, वैल्यू को भी कन्वर्ट करना पड़ेगा। तुम x को z में लाओगे, वैल्यू को सेम रखोगे, नहीं चलता है। अब यहां से इंटीग्रेशन क्या बड़ा बात है कुछ, पहले अंदर में डिवाइड, तो क्या होगा two by z minus z by z. अभी भी इंटीग्रेशन शुरू नहीं किए, अभी भी सॉल्यूशन चल रहा है। टू बाई जेड तो रहेगा, समझे, पर z बाई जेड काट के वन हो जाएगा ये। तो शुरुआत अगर करें, टू को बाहर ले गए कांस्टेंट, तो इंटीग्रेशन हम one by z d z.
माइनस, देखो डेफिनेट का वैल्यू तो होगा, पर उधर z z cancel हो गया तो वन dz, मतलब हम लोग लिखेंगे ओनली dz माइनस के बाद। ये वाला पोर्शन अलग है, वर्किंग ये अलग रखो। अब इंटीग्रेशन तो तुम लोग कर ही लिए, वन बाई जेड का आंसर क्या होता है? Log z, actually log modulus z, पर इधर तो नेगेटिव फिगर है नहीं, इसीलिए हम मॉड्यूलस हटा दिए। देखो वैल्यू में कोई नेगेटिव फिगर है नहीं, टू और थ्री है, अगर होता तो मॉड्यूलस जरूर देना पड़ता, माइनस लॉग नहीं हो सकता। और ये तो सिर्फ z होगा, इंटीग्रेशन ऑफ dz। अब value put, log three minus log two, upper value minus lower value, और इधर सिंपल three minus two. Second part तो और भी इजी। फर्स्ट पार्ट में छोटा सा काम, कोई कोई पंडित होता है log three minus log two लिख देता है लॉग वन, कभी नहीं होता, माइनस होने से डिवाइड हो। यह है लॉग का रूल, पर यह माइनस वन भी है। तो final answer two log three by two minus one, ये भी ऑप्शन बी। डिराइवेटिव में इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट हम लोग स्लोप से निकालते थे, इसमें उल्टा दिया हुआ है। क्या एक पॉइंट दिया हुआ है, उधर भी होता था, ठीक है, और ये पॉइंट होता है एक्स कॉमा वाई के आकार से, पर इसमें स्लोप दिया हुआ है, इक्वेशन ऑफ द कर्व चाहिए, मतलब उल्टा। तुम लोग स्लोप निकालते थे, अब इसमें उल्टा करोगे। और डिराइवेटिव का उल्टा क्या होता है? इंटीग्रेशन। क्योंकि ये स्लोप जो हम लोग निकालते थे, याद है इसको कैसे निकालते थे? ddx of y से। तो ये स्लोप जो है वो ddx of y, मतलब डिराइवेटिव।
तो एप्लीकेशन जब करते थे डिफरेंशिएशन का, डिराइवेटिव का स्लोप निकालते थे, इक्वेशन का डीडीएक्स निकालते थे। इसमें उल्टा डीडीएक्स दिया हुआ है, इक्वेशन निकालना पड़ेगा। और ये पॉइंट भी दिया हुआ है, उस समय भी होता था पॉइंट जिसको हम लोग लास्ट में पुट करते थे। तो इसमें वापस जाओगे, स्लोप से इक्वेशन वापस, मतलब इंटीग्रेशन करोगे। लैंग्वेज को समझना, स्लोप मतलब ddx of y, O two seven three ना, अच्छा बाद में कर लेते। तो y होगा integration of three x minus four, यहां y लिखते चलो क्योंकि इक्वेशन जो निकालना है three integration x dx minus four integration dx. X का इंटीग्रेशन क्या होता है x square by two minus four x, भूलो मत ये डेफिनेट नहीं है, प्लस सी। इसमें पॉइंट जो दिया हुआ था वो था वन कॉमा टू, और तुम लोग तो ये तो जानते ही हो, ये एक्स होता है ये वाई, तो ये दोनों पॉइंट मतलब दोनों वैल्यू एक्चुअली पॉइंट तो एक इसमें डालते हो तो तो यहां से c यानी कांस्टेंट को निकाल लेना। Two plus four six minus three by two, तो एट माइनस थ्री मतलब फाइव बाई टू। ओ ट्वेल्व माइनस थ्री, सॉरी हम एट क्या बोल दिए, नाइन बाई टू। और वापस तुम चलो, ये जो c था तुम्हारा यहां पे नाइन बाई टू को बिठाओ बस। और थोड़ा सा शायद एलसीएम भी करना पड़े, y equal to three x square by two minus four x, तो टू एलसीएम जरूर बनाओगे, ऐसे फ्रैक्शन में इक्वेशन नहीं होता है कभी, देखना कोई इक्वेशन फ्रैक्शन में नहीं होता है कभी। ये हो जाएगा एट एक्स और लास्ट में ये टू को उधर भेज दो, ये भी ऑप्शन है। पहले वो वाला कर ले जो छूट गया, वो भी इजी है। 273 में integration 1 to two x by x square plus one.
ऊपर नीचे जब भी होगा हमेशा नीचे में जो उसको कुछ पकड़ना, और वो होता भी वैसे है। तो डिनोमिनेटर में जो है उसको ही कुछ एज्यूम करोगे, और ये डेफिनेट भी है, वैल्यू भी चेंज करना पड़ेगा। एजम्पशन मतलब कुछ काम एक्स्ट्रा तो है ही, बहुत, एक दो नहीं। तो यहां से डिराइवेटिव करना पड़ता है तुरंत, two x d x equal to d z. अब ऊपर में देखो x और dx तुमको मिल रहे हैं, पर टू नहीं मिल रहे, इसीलिए टू को उधर भेजना। X dx equal to half dz। अब यहां से काम खत्म नहीं होता है, ये वैल्यू भी चेंज करना पड़ेगा। नीचे में x इक्वल टू वन है तो कहां बिठाओगे? ओरिजिनल जो पकड़े उसमें बिठाओगे। तो x स्क्वायर प्लस वन होगा, वन स्क्वायर प्लस वन, तो z होगा two. x इक्वल टू वन होने से z इक्वल टू टू। इसको कहां बिठाते? ओरिजिनल जो पकड़े थे उसमें बिठाते। फर्स्ट लाइन को देखो, सिमिलरली अपर वैल्यू x का टू था, तो x स्क्वायर होगा टू स्क्वायर, तो z होगा फाइव। तो इसको देख के अब वैल्यू चेंज कर लो, नीचे टू ऊपर फाइव। ये ग्रीन से हाईलाइट किया हुआ x dx वो है हाफ dz। हम तुमको यहां भी दिखा रहे हैं, देखो x dx हाफ dz, और नीचे जो था उसको ही ना z पकड़े थे, तो नीचे z।
हाफ बाहर, integration of one by z d z. One by z का इंटीग्रेशन होता है लॉग मॉड्यूलस जेड, पर यहां भी कोई नेगेटिव नहीं है तो हम सिर्फ जेड लिखे। Closed upper value lower value, log five minus log two, जिसको तुम डिवाइड से लिख लोगे। यह आंसर ऐसे ही है, पता नहीं, एक बार देख लो,
डिवाइड
डिवाइड में ही होता है ज्यादातर, माइनस कभी छोड़ते नहीं। Half log five by two.
A या बी, ए या बी, डी एक भी नहीं একটাতে डी একটাতে আছে।
हम्म, और एक तो नया हम ऐड किया आज, ये लोग टू सेवेंटी सिक्स को कॉपी कर लेना लास्ट में, पहले टू सेवेंटी फाइव। ये भी सिंपल सा है, पर ख्याल करो ऊपर पावर रूट एक्स है, नीचे भी वही, तो ये हिंट है रूट एक्स, करेक्ट। इसमें वो रूट एक्स को ही कुछ पकड़ना होगा, तो इसमें याद रखो ये रूट एक्स पावर में जो है उसको कुछ पकड़ोगे।
रूट एक्स का डायरेक्ट डिफरेंशिएशन याद है, one by two root x. उतना स्टेप अप करना इम्पॉसिबल, एमसीक्यू में तो और भी।
X
वन बाई रूट एक्स को रखोगे, सिर्फ टू को उधर भेजो। उसका कारण यह है, ये डीएक्स और नीचे बाई है, यही है ये दोनों। पहला बात ये, दूसरा बात वैल्यू चेंज, एज्यूम करने से वैल्यू भी चेंज करना पड़ेगा। एक्स अगर जीरो है और तुम किसको जेड पकड़े, रूट एक्स को, तो वो भी रूट जीरो तो जीरो ही होगा। पर एक्स जब टू तब जेड होगा रूट टू। तो जीरो होने से जीरो, पर टू होने से रूट टू, क्योंकि तुम रूट एक्स को जेड पकड़े इसलिए तो नीचे जीरो ऊपर रूट टू। अब देखो तुम थ्री को कुछ नहीं पकड़े, थ्री थ्री रहेगा, रूट एक्स को जेड पकड़े, और ये ग्रीन वाला देख रहे हो टू डी जेड क्या हुआ है, ये वर्किंग अलग। नेक्स्ट ये टू कांस्टेंट है बाहर, integration of zero to root two three power z d z. अब ये फॉर्मूला तो बहुत ही कम यूज होता है, हम तुमको नीचे लिख के एक बार याद दिला रहे हैं। Integration of a power x dx, डिफरेंशिएशन होता था a power x log a base e, इसमें मल्टीप्लाई के जगह डिवाइड होगा वो, ए पावर एक्स नीचे लॉग ए बेस ई, ये होता है। और अगर डेफिनेट नहीं है तो प्लस सी। तो ये फॉर्मूला से करना पड़ेगा। ऑब्वियसली यहां एक्स नहीं जेड है, तो क्या हुआ, three power z divided by log three base e. पर याद रखो ये है डेफिनेट वाला, तो थर्ड ब्रैकेट में रख के अपर वैल्यू लोअर वैल्यू, पर नीचे का लॉग थ्री वो भी कांस्टेंट, तो बाहर चला जाएगा टू बाई लॉग थ्री, अंदर में three power root two minus three power zero, और थ्री पावर जीरो ही सिर्फ वन होता है। लास्ट ऑप्शन ना, हाँ। और ये जो फॉर्मूला है ना, इसके ऊपर हम सोचे कि और तो कुछ सम होगा, रिसेंटली नहीं कुछ साल पहले ये वाला हम मिला हमको, तो थोड़ा तुम लोग नोट डाउन कर लो, ये एक्स्ट्रा 276 हम तब तक इसको ऑन होल्ड रखते हैं। तो इसमें क्या है, टू पावर थ्री एक्स, फिर three power two x, five power x d x, तीन तीन बार मतलब यू भी वो सब नहीं, नॉर्मल होगा, थोड़ा इंडिसेस पहले बस। Integration of two power three x Three power two x, five power x. देखो थोड़ा इंडिसेस का नॉलेज चाहिए तुम, क्योंकि इसमें मेन है power. Two power three x को थोड़ा ऐसे लिख लेना, two cube whole to the power x, ये तो जानते हो। Three square whole to the power x, पर लास्ट वाला सिंपल फाइव पावर एक्स वो वही रहे। <clears throat> तो ये क्या हो गया, eight power x, nine power x. अब क्योंकि तीनों का ही पावर में एक्स है, अलग अलग रखे क्यों, एक साथ ना कर लो। Eight into nine into five multiply करने से कितना, तो अब इसको वापस पिछले सम का ए पावर एक्स वाला फॉर्मूला से तोड़ो इंटीग्रेशन, तो क्या होगा, ऊपर वही नीचे log 360 base e plus c constant. अब ये 360 को वापस अगर चाहो आंसर लाने के लिए हम बोल रहे हैं, पुराना चेहरा में लिख लो। कैलकुलस में बेस ई ना लिखो फिर भी चलेगा।
तो अल्टीमेटली इसका अल्ट्रा शॉर्टकट तुम लोग बोलो, हम सुने।
वो वाला
ऊपर में वही, नीचे सिर्फ तोड़ के आठ नौ पांच जो देख लिए, लॉग उतना नीचे, बस। ये आठ नौ और पांच मल्टीप्लाई करके नीचे, क्योंकि ऊपर तो वही, तो आगे से तुम लोग यहां आके रुक जाओगे, ऊपर वही डॉट डॉट डॉट, नीचे लॉग 360,
फोर थ्री फोर
बस। तो तुम जैसे ए, वो एकदम सही बोले, तुम टू क्यूब थ्री स्क्वायर और फाइव कुछ नहीं मतलब वन, ये तीनों को मल्टीप्लाई कर लोगे
एक ही
एक ही स्टेप में, तो आंसर। तो ठीक है, इंटीग्रेशन खत्म किए, कुछ स्टैट बाकी है और एलआर तो होगा ही।